अजिवा, आप लोग जाते हैं, बहत-समोई ऐसे भी होगे, नहीं जानते होगे आप लोगो तो वह शॉवाभी समझ जा रहे, सिर्फ पाकिसान सुवाधा, गुशन उन्हाह नहीं नहीं देख समय कोई लड़काब है? उनको पता होता है कि लड़ी किया ही है अचा मुस्टली एद आपकी कहां गुजरती है घर में गुजरती है घरवालों के साथ या क्योंकि आप एथलीट है ऐसा भी होता होगा कि आपको एद बाहर भी गुजरनी पड़ती है तो मुस्टली जो ईद होती है वो प्रेफर तो अपकोर्स हर बन्दा करता है कि घर में गुजरे गरवालों के साथ गुजरे लेकिन आपकी ईद मुस्टली कहा गुजरती है जब से क्रिकेट में आई हूँ तब से मेरा दो तीन इद ऐसे गुजरी हैं जुसमें हम पाकिस्तान में नहीं थे और घर पे नहीं थे वैसे ज़ाए तर तो फैमली के साथ ही गुजरती है और इद के दिनों की एक वीड मिल जाता है और वैसे हर दफा रमजान में हमारे कैंपस तो गरह लगे होते हैं इस दफा हमें थोड़ा रिलक्स हैं क्योंकि हमारा पीछे वल्ड कप गुज़रा दो महीने का और यीद भी आप पाकिसान में है बाहर जैसे आपने अभी का बाहर इतना नहीं होता लेकिन लोग भूल गयों कि यह बहने हैं या इतनी शकले इनकी मिलती हैं इनके स्टाइल पे एक जैसे हुआ हूआँ कोई आसा मज़ेतार वाक्या यह हमारे साथ तो बाक्य हुती रहते हैं एक बूल और मैंने जा कि वो चीज खरीदी बाहरी थी मैं शॉप के, तो एक चोटा बच्चा आया मेरे पास, तो उसने देखा मुझे, देखा इसने एरिंग्स पहनी हुई है, इधर से मुझे टाप करती कहता है, बाई, दो मी पहनी आने, मैं कभी एगला है, तो बड़ा वो फनी लग कि वो काफी देर मुझे अब्सर्फ करता रहा कि ये लड़के ने एरिंग्स पहनी है, लेकिन उसका अंदाज मुझे इतना चलगा कि यहां से बिल्कुल चलके आ, यहां पर मुझे टैप करके, इसने बोला है, बाई, दो मी पहनी आने, तो इसने कि काफी फनी सीन होते हैं, लेकिन विदिन पाकिस्तान, विदिन सम सिटी सिस्टा की चीजे होती हैं, और हम लोग तो वैसे भी काफी फनीस्ट करेक्टर है अपने टीम के, अब जॉली है, हाँ, जॉली कह सकते हैं, लड़कियों के कोशिश होती है कि हमारे सामने को गलती ना कर, अन्ना हम उंको छेड हम छेड़ छेड़ के उंको खतम करते हैं, नहीं वैसे इतनी देर में, बलके बताता चलू मैं कि जब हम लोग पहले बात कर रहे थे, प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले तो इतनी चीज़े मैं आपके बारे में अब्सर्व कर चुका था पहले से, तो जब मैंने प्रोग मेरे ख्याल से मेरी दो ही बाहर गुजरी हैं और वो टूर पे गए थे हम लोग बाकी तो फैमिली के साथ ही गुजरती हैं